हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को। आज के इस वीडियो में दोस्तों मैं आप सभी से बात करने वाला हूं। करंटली जैसा कि आप लोगों ने देखा कि कल के दिन यानी कि 20 फरवरी के दिन हमारे Katra–Banihal सेक्शन को फाइनली पार्शियली ओपन कर दिया गया है। 48 किलोमीटर्स के सेक्शन को संगलदान से लेकर के बनिहाल के बीच में। एंड ट्रेन्स की सर्विस अब यहाँ पर रेगुलर बेसिस पे स्टार्ट हो जाएगी। ट्रेन्स का शेड्यूल जो है मैंने आप सभी से शेयर कर दिया है इस वीडियो के अंदर। डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पे क्लिक करके आप लोग इस वीडियो को देख सकते हैं। सो दोस्तों, इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं कि आखिरकार ट्रेन्स की सर्विस तो पार्शियली यहाँ पर स्टार्ट कर दी गई है, लेकिन करेंटली अगर हम लोग बात करें तो जम्मू से श्रीनगर ट्रेन्स अभी भी नहीं जाती है। एंड कई सारी डेडलाइंस भी फेल हो चुकी थी अब तक इस प्रोजेक्ट को लेकर के, लेकिन फाइनली अब आधा सेक्शन कंप्लीट हो चुका है। सो बचा हुआ जो 63 किलोमीटर्स का सेक्शन है वो कब तक ओपन होने के चांसेस लग रहे हैं एंड क्या प्रोग्रेस हमें देखने को मिल रही है हमारे इस Katra–Banihal सेक्शन के ऊपर, इसी के ऊपर बात करने वाले हैं। चैनल पर अगर आप लोग नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। इस वीडियो के अंदर डिटेल में बात करने वाले हैं, डीपली समझने वाले हैं सभी चीज़ों को। अब दोस्तों इस प्रोजेक्ट के ऊपर कितना काम हो चुका है, कितना काम चल रहा है, इन सभी चीज़ों को लेकर के तो मैं आप सभी को अपडेट दूंगा ही, साथ ही कुछ पर्सनल ओपिनियंस भी शेयर करूंगा। लेकिन आप में से जो नए व्यूअर्स होंगे उनके लिए मैं यहाँ पर एक छोटा सा रिकैप देना चाहूँगा जिससे सभी को ये चीज़ें क्लियर हो सकें। तो दोस्तों हमारे इस Katra–Banihal सेक्शन को हमारी भारतीय रेलवे ने बेसिकली तीन फेजेस में डिवाइड करा था। पहले फेज के अंदर एसवीडी के कटरा से उधमपुर के बीच में लगभग 26 किलोमीटर का सेक्शन था ये, और अभी से काफी दिन पहले ही ये सेक्शन कंप्लीट हो चुका था और एसवीडी के कटरा ट्रेन्स भी इसी रूट से होकर के जाती है। अब सेकंड फेज के ऊपर अगर हम लोग बात करें तो वो है बनिहाल से लेकर के एसवीडी के कटरा के बीच में। इस सेक्शन को पार्शियली कल ही के दिन ऑपरेशनल करा गया है। 48 किलोमीटर का सेक्शन जो आप सुनते हुए आ रहे हैं, बनिहाल से लेकर के संगलदान के बीच में इसी सेक्शन को पार्शियली ओपन करा गया है। सो ये है सेकंड फेज। इसके बाद अब हम लोग बात करें थर्ड फेज के ऊपर तो वो है Baramulla से लेकर के बनिहाल के बीच में। इस सेक्शन को साल 2009 में स्टार्ट कर दिया गया था। Baramulla से लेकर के बनिहाल के बीच में ये जो सेक्शन है इसका डिस्टेंस है 135 किलोमीटर्स का, और कुछ इसी तरीके से हमारे इस Katra–Banihal सेक्शन का जो सम है वो है 272 किलोमीटर्स। अब हम लोग स्पेसिफिकली बात करें हमारे फेज़ टू यानी कि बनिहाल से लेकर के एसवीडी के कटरा के बीच में चल रहे काम को लेकर के, तो वैसे तो दोस्तों मैंने आप सभी से लगातार ही अपडेट शेयर करी है, भले ही हम लोग बात करें कटरा साइड के स्टेशन के बारे में या फिर बनिहाल के साइड के स्टेशन के बारे में। सो बनिहाल साइड के स्टेशन तो दोस्तों ऑपरेशनल हो ही गए हैं जैसा कि आप लोगों को पता है, एंड कटरा साइड के स्टेशन ही अब बचे हुए हैं। तो दोस्तों अब हम लोग बात करें कटरा साइड के स्टेशन के ऊपर, तो लगातार ही हम लोगों ने देखा है कि रियासी, बक्कल, दुग्गा एंड सावलकोट। सावलकोट को अगर हम लोग साइड में रखते हैं तो रियासी, बक्कल एंड दुग्गा में कंप्लीटली सभी चीज़ें लगभग लगभग कंप्लीट हो चुकी हैं। जैसे कि सिग्नलिंग डिपार्टमेंट का काम, टनल्स के अंदर सिग्नलिंग डिपार्टमेंट हो गया, फायर फाइटिंग का काम हो गया, या फिर अनदर बाकी सभी चीज़ें। तो इन तीन स्टेशंस के ऊपर लगभग सारी चीज़ें कंप्लीट कर ली गई हैं। लेकिन अभी मेजरली जो काम है वो है दो चीज़ों के ऊपर, वो है Sawalkot railway station and Tunnel number one and Anji Khad bridge के ऊपर तो जैसा कि आप लोगों को पता ही है कि हमारे रेलवे बोर्ड की चेयरमैन श्रीमती जया वर्मा जी ने रिसेंटली ट्रॉली ट्रायल करा था एंड ट्रैक्स डालने का जो काम है वो पूरी तरीके से फाइनल टच दे दिया गया है ट्रैक्स को। एंड अंजी खड़ ब्रिज के ऊपर इलेक्ट्रिफिकेशन एंड सिग्नलिंग डिपार्टमेंट का काम किया जाना बाकी है। यही कुल मिला के काम है जो कि अभी थोड़े बहुत काम बचे हुए हैं। लेकिन अगर हम लोग मेजर वर्क के ऊपर बात करें तो टनल नंबर वन होने के साथ साथ सावलकोट railway station के ऊपर काफ़ी बड़ा काम करा जाना बाकी है। तो सावलकोट railway station पड़ता है दोस्तों हमारे ब्रिज नंबर सिक्सटी के ऊपर एंड इस ब्रिज के जो गर्डर लॉन्चिंग का काम है वो लगभग लगभग कंप्लीट हो चुका है, लेकिन तीन गर्डर्स अभी भी बचे हुए हैं लॉन्च करना। जितना काम होता जा रहा है, मतलब जितने गर्डर लॉन्च होते जा रहे हैं उनके ऊपर जो है सीमेंट का वर्क कंप्लीट करा जा रहा है धीरे धीरे करके एंड बैलास्टलेस ट्रैक को डालने के लिए जो सरफेस वर्क है वो भी यहाँ पर करा जा रहा है। सावलकोट स्टेशन के आमने सामने पड़ती है दोस्तों tunnel number thirteen and tunnel number fourteen। इन दोनों ही टनल्स के अंदर ट्रैक्स डालने से लेकर के इलेक्ट्रिफिकेशन का काम, फायर फाइटिंग का काम, सिग्नलिंग डिपार्टमेंट का काम बचा हुआ है जो कि किया जाना बाकी है। इसी के साथ सावलकोट स्टेशन में भी हमें कोई खास प्रोग्रेस देखने को नहीं मिल रही है, लेकिन यहाँ पर मेजरली जो काम करा जाना है वो है गर्डर लॉन्चिंग से रिलेटेड। इसके बाद ट्रैक्स, OHE, signalling department का काम बच जाएगा जो कि करा जाना बाकी है। एंड उम्मीद यही है दोस्तों कि सावलकोट के ऊपर काम करने में जितना टोटल समय लगने वाला है, इतने समय के अंदर बाकी सभी चीज़ें पहले से ही कंप्लीट हो जाएगी। कहने का मतलब ये है दोस्तों कि Indian railways के लिए हेडेक सिर्फ Sawalkot station and tunnel number one को लेकर के हैं, क्योंकि आप लोगों ने रिसेंटली भी देखा होगा कि टनल नंबर वन के अंदर से पानी गिरने की जो प्रॉब्लम है वो स्टार्ट हो गई थी। सो, यही दो मेजर प्रॉब्लम्स है करंटली इस USBRL project के कंप्लीशन को लेकर के। तो टनल नंबर थर्टीन दोस्तों, जैसा कि आप लोगों ने दुग्गा वाली साइड पे देखा होगा, तो टनल नंबर थर्टीन के अंदर भी हमें अच्छी प्रोग्रेस ही देखने को मिल रही है। ट्रैक्स यहाँ पर अंदर लगभग फिफ्टी परसेंट से भी ज़्यादा पोर्शन तक अब जा रहे होंगे मुझे जहाँ तक लगता है। एंड लाइटिंग्स का भी काम दुग्गा वाली साइड से जो है कंप्लीट है एंड फायर फाइटिंग से भी रिलेटेड काम लगभग लगभग कंप्लीट कर लिए गए होंगे अब तक। So majorly tunnel number thirteen and fourteen का जो काम है वो सिर्फ और सिर्फ सावलकोट में ही बचा हुआ है। एंड ये प्रोजेक्ट दोस्तों बिफोर इलेक्शन ओपन होने के चांसेस लग रहे हैं, क्योंकि इलेक्शंस भी बहुत ही ज़्यादा नज़दीक हैं एंड अगर दो से तीन महीनों के वक्त के अंदर ये सारी चीज़ें सॉल्व हो जाती हैं या फिर सावलकोट का काम डन हो जाता है तो यहाँ पर डेफिनेटली ट्रेन की सर्विस जो है जम्मू से श्रीनगर के बीच में जो है स्टार्ट कर दी जाएगी। बाकी इसको लेकर के आप लोग क्या सोचते हैं कमेंट सेक्शन के अंदर ज़रूर बताइएगा। आज के इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं आप लोगों से किसी नेक्स्ट वीडियो में।